हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे ओप्पो डिवाइस के मैनुअली कॉल रिकॉर्डिंग सेटिंग के बारे में। हमने इससे पहले एक ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग पे वीडियोस बनाया था जिसमें आप लोगों को काफ़ी अच्छा रिस्पांस रहा था। तो हमने सोचा कि उन्हें ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग पे तो आप लोगों को बता दिया गया है, बट मैनुअल तरीके से भी आप लोगों को बता दिया जाए, जिसमें दोनों ही तरीके से आप लोग अपने फ़ोन में कॉल रिकॉर्डिंग यहाँ पे कर पाएंगे। अगर आप लोगों ने ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग वाली वीडियो नहीं देखी हमारी, तो आप लोग हमारे चैनल पे सर्च कर सकते हैं। एंड आज का जो टॉपिक है वो मैनुअल कॉल रिकॉर्डिंग के ऊपर। बिना टाइम के वीडियो को स्टार्ट कर देगा। सबसे अच्छी बात कि ये वीडियो एकदम सिंपल सी होने वाली है, आप लोग को ज़्यादा बड़ा कुछ सेटअप यहाँ पे नहीं करना पड़ता। सबसे पहले आप लोग समझ लीजिए कि आप लोग करना क्या पड़ेगा। जैसे कि ये थंबनेल था हमारा, और जैसे मैं यहाँ पे जूम करके आप लोग को बता दूँ कि मैंने यहाँ पे जो एक फ़ोटो यहाँ पे मैंने लगाया है, जैसे आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे मैं आप लोग को बता दूँ कि जैसे आप लोग किसी पर्टिकुलर इंसान को कॉल करेंगे तो यहाँ पे उसका नंबर आ जाता है, फ़ोटो भी आप लोग लगाना चाहे लगा सकते हैं। यहाँ पे रिकॉर्डिंग का ऑप्शन आता है, hold, add, add call, mute speaker, keyboard का। तो यहीं पे आप लोगों को एक ऑप्शन मिलेगा रिकॉर्डिंग का। सिंपली आप लोग मैनुअल तरीके से जैसे किसी को भी कॉल लगाते हैं, रिकॉर्डिंग स्टैंड बाय पे क्लिक कर दीजिएगा, ऑटोमेटिक आप लोग के फ़ोन में कॉल रिकॉर्डिंग यहाँ पे स्टार्ट हो जाएगी। बट यहाँ पे एक प्रॉब्लम आप लोग को हो सकता है देखने को मिल जाए कुछ कुछ ओप्पो के डिवाइस में कि दोनों ही तरफ आप लोग को नोटिफिकेशन जाए, अगले वाले को भी नोटिफिकेशन चले जाए कि भाई ये कॉल रिकॉर्डिंग यहाँ पे कर रहे हैं। तो ये आप लोग ध्यान दीजिएगा, कुछ कुछ डिवाइस में हो सकता है क्योंकि अभी के जो भी डिवाइस ओप्पो के आ रहे हैं उसमें नोटिफिकेशन यहाँ पे जा रहा है। सो गाइस, इस टाइप से आप लोग अपने ओप्पो के किसी भी डिवाइस में मैनुअल तरीके से कॉल रिकॉर्डिंग यहाँ पे कर सकते हैं। एंड कुछ कुछ डिवाइस में अगर आप लोगों को डाउट होगा कि भाई हमारे इसमें इस टाइप का ऑप्शन नहीं है, तो ऊपर में आप लोग को थ्री डॉट्स भी देखने को मिल सकते हैं जिसमें आप लोग को रिकॉर्डिंग का ऑप्शन मिल सकता है, क्योंकि हर एक ओप्पो में कुछ कुछ थोड़ा बहुत चेंजेस यहाँ पे कर दिया जाता है, बट लगभग एक ही तरीके से आप लोग यहाँ पे मैनुअल तरीके से कॉल रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं आप लोगों को वीडियो पसंद आएगी। Jai Mata Di.